पुण जो सब्सक्राइब यह दिखने में जटनी सुंदर है बनाने में उससे भी ज्यादा एज़ी है आप इसको जुरू ट्राय करें अपने घर पे और बहुत एजीली बन जाएगी beads, ball chain इनकी मदद से ये राखी तो सबसे पहले मैं आपको ये beaded राखी बनाना से खाऊँगी इसके लिए मैं मूतियों को बस shape में लाना है तो देखिए याप पे मेरे पास कच red color की beads है जिनको मैं needle में डालूंगी और आप इसके लिए जो beads है वो अपने हिसाब से ले सकते हैं 5, 4, 6 जितने आपको चाहिए देखिए इस तरीके से इमें डालना है तो देखिए मैंने आप पे 5 मूति डाल ली है अब मैं यहाँ पर एक knot tie करूँगी एकदम tight जिससे इस तरीके की shape में आ जाएगा तो देखिए अब मैं क्या करूँगी मैंने एक white bead लिया है जिसको मैं इसके center पे set करूँगी beads की जो colors है वो आप totally अपने हिसाब से ले सकते हो तो देखिए यह जो है हमारा राकी का pattern एकदम proper shape में आ गया है अब यहाँ पर क्या करना है मैंने लिया एक thin cardboard इसके उपर मैं अपने इस pattern को paste करूँगी तो देखिए अब हमें क्या करना है अब हमें लेनी है golden color की ball chain and ball chain को इस तरीके से छोटे-छोटे pieces में हमें cut करना है तो देखिए मैंने यहाँ पर glue लगा दिया है अब देखिए हमारी राखी का पूरा basement के बिल्कुल तयार है अब मैं इसको dry होने दूंगे और उसके बाद cut करूँगी तो देखिए अब हम बनाएंगे राखी के लिए इस तरीके की डोरी जिसके लिए मैंने आपे anchor के thread को 3 pieces में cut कर लिया है आप wool का भी use कर सकते हो तो अब मैं क्या करूँगी इन 3 pieces को मैं इस तरीके से आपस में equally पकड़ के रखूँगी और उसके बाद यहाँ पर मैं एक knot को tie करूँगी देखिए कुछ इस तरीके से तो knot tie करने के बाद हमें क्या करना है आप यहाँ पर wool का भी use कर सकते हैं और colors आप totally अपने according ले सकते हैं इस तरीके के colors लीजेगा जिससे आपकी beads जो है वो भी match हो जाए तो देखिए इस तरीके से मैंने इसकी thread पूरी तयार कर ली है पहले शुरू में हमने knot tie किया इसको पूरा गूत लिया और इसके बाद नीचे भी मैंने एक knot tie कर दिया अब लेना है कि हमें छोटा सा बुकरम का piece और यह जो thread है इसको इसके उपर paste करना है अब जो हमने pattern तयार किया था है इसको भी मैं आपर paste कर दो तो यह वाली जो राकी है इसको बनाने का method तो same है बस यहाँ पर मैंने एक single wool ली है इस वाली राकी के लिए आपको four ही beads लेने और उन पे knot tie करनी और center पे एक white bead लगाना है ball chain का color मैंने अलग लिया है और यह भी एक तरह से यही वाली राकी है बस इसमें मैंने white bead नहीं लिया है same ही color के beads लिया है अब मैं आपको एक अलग तरीके के pattern के राकी बनाना सिखाऊंगी जैसे जिसमें हम कुछ भी paste करके उसके side में layer देके लगाते है तो इस राकी के लिए मैं बुकरम का एक piece चाहिए इसके उपर मैं paste करूँगी यह red color का कुंदन अब यहाँ पर मेरे पास इस तरीके के silver color के beads जिनको मैं needle में पिरूँगी और उसके बाद इसके corners पे मैं लगाऊँगी जैसे इसके कौनों पे अच्छे से लगाया है वैसे इसके corners पे भी लगाने है देखिए यह मोर्ती तो सारे हमने पे रोल लिया है अब मैं इनको यहाँ पर paste करूँगी glue मैंने अल्रेडी लगा लिया है तो देखिए यह piece हमारा dry हो गया है मैंने इसको cut कर लिया है यहाँ पे डोरी के नीचे मैंने again bookram ही लगाया है जहाँ पे मैं इसको paste करूँगी अब यह जो राखी है इसमें भी pattern ही बनाया है half cut pulse और ball chain से और उसके बार डोरी मैंने एक तरफ दो मुती और दूसरी तरफ भी दो मुती पिरो ढूई है और उसके पर नौर टाय की है तो मैंने तो अपने काना जी के लिए सुंदर सुंदर सी राखिया तयार कर ली है अकर आपने अभी तक नहीं किय है तो इस वीडियो से उमीद है आपको बहुत अच्छे-च्छे आइडियाज मिले होंगे तो प्लीज इतनी मेहनत के लिए अप एक लाइक तो देही सकते हो और चैनल को शेर करना, सब्सक्राइब करना और जो बेल आइकन है उसको भी जरू टैप करना ये राखी सरफ पांच मिनिट में आराम से तयार हो सकती है और बहुत सुन्दर लगती है बनने के बाद थैंक यू सो मच पो वाचिंग मैं वीडियो बाई, सी यू गाइस इन मैं नेक्स्ट वीडियो